Good morning friends and my dear students, welcome to our channel. मैं rajendra mandloi आपका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से class 10th की जनरल इंग्लिश को हम कवर कर रहे हैं, जिसमें textbook, workbook, grammatical portion सभी चीज़ें हम कवर कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल हमारा जो टॉपिक चल रहा है इसमें textbook में लेसन नंबर 10 पर हम आ गए हैं, साथ ही हम ग्रामेटिकल पोर्शन को भी कवर कर रहे हैं। तो आप हमारे डेली वीडियोज़ प्राप्त कर सकते हैं। तो आप हमारे चैनल पर यदि नए हैं तो हमारे चैनल को आप subscribe करें। subscribe करने के बाद में आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर आपको textbook, workbook, grammatical portion A to Z material आपको मिलेगा class 10th के अकॉर्डिंग। साथ ही क्लास 12th की जनरल इंग्लिश को भी हम कवर कर रहे हैं, जिसमें भी हमने more than half syllabus cover कर दिया है। तो आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, आपके रिश्तेदार जो भी कक्षा नौवीं से बारहवीं तक हैं, उन तक हमारे इस चैनल को आप ज़रूर पहुंचाइएगा ताकि वह भी इसकी तैयारी कर सकें, इसके माध्यम से तैयारी कर सकें। तो लेसन नंबर 10 है, इसके पिछले वीडियोस हमने प्रोवाइड किए हैं, उनको भी प्लेलिस्ट में डाल दिया है। अभी तक के लेसन नंबर 1 से लगाकर लेसन नंबर 10 तक सारे वीडियोस मैं आपको प्लेलिस्ट में ऐड कर रहा हूं, तो वहां पर जाकर आप इनको देख सकते हैं। लेसन नंबर 9 जो हमने पढ़ा था वो था tribute फर्स्ट, और लेसन नंबर 10 जो है ये tribute second है। पिछले वीडियोस में हमने देखा, पिछले वीडियो में मीन्स चैप्टर नंबर 9 में हमने ये पढ़ा था कि बाबुली जो है वह जहाँ वो जॉब करता है, मीन्स भुवनेश्वर से वापस अपने गांव आता है, उसके बड़े भैया के हैंडराइटिंग में उसे पत्र मिलता है और उसके घर का बंटवारा होना है, इसलिए वो अपने गांव पर आता है। तो ये हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। और आज के इस लेसन नंबर 10 में देखते हैं क्या होता है। The bus stop was some distance from the village. Bus stop जो था वह उनके गांव से थोड़ा दूर था, मतलब जहां पर बस रुकने का स्थान था उससे गांव के बीच में थोड़ी दूरी थी। I had fallen behind him, मैं उनके पीछे चलता गया। किन के पीछे चलता गया? क्योंकि वो जैसे ही बस स्टॉप पर आया था, उतरा था, उसके बड़े भैया उसको रिसीव करने आए थे। तो बड़े भैया ने उसके हाथ से उसका ब्रीफकेस ले लिया था और वह उनके पीछे पीछे जा रहा था। और उसे स्कूल के दिन याद आ रहे थे जब वह ट्यूशन जाया करता था और उसके बड़े भैया शाम को उसको रिसीव करने आया करते थे। He stopped and asked the same old question he asked to ask, uh, he used to ask. हमेशा की तरह उन्होंने वही पुराना प्रश्न मुझसे किया जो कि वह मुझसे पहले पूछा करते थे। I just could not speak, और उस समय मैं कुछ बोल नहीं सका। The past sprouting up in me, भूतकाल मुझे फिर से याद आने लगा, पुरानी बातें याद आने लगी। The childhood days and the days now, बचपन के दिन और आज के दिन। Time has coagulated for me, समय ने मुझे परिवर्तित कर दिया है, मुझे बांध दिया है। I have changed, और मैं परिवर्तित हो चुका हूँ।
बट my elder brother, परंतु मेरे बड़े भैया, time could not bring upon him any change, परंतु समय उनमें कोई परिवर्तन नहीं ला सका है। किनमें? बड़े भैया में। बड़े भैया जैसे पहले थे आज भी वैसे ही हैं। एज इन दोज डेज, जैसा कि उन दिनों में, he was still walking in front of me carrying my school bag, जैसा कि उन दिनों में वह मेरा स्कूल का बैग लेकर मेरे आगे आगे चला करते थे। I felt so small, और मुझे आज काफ़ी तुच्छ या निम्न प्रकार का प्रतीत हो रहा है, या मैं अपने आप को काफ़ी छोटा महसूस कर रहा हूँ। हेजिटेटिंगली I said, हिचकिचाहट के साथ उसने कहा। किसने कहा? बाबुली ने कहा, क्योंकि बड़े भैया ब्रीफकेस लेके आगे आगे जा रहे हैं, तो वो कहता है, ब्रदर, भाई साहब, गिव मी that briefcase, वह ब्रीफकेस या अटैची मुझे दे दो। Let me carry it for a while, कुछ समय के लिए मुझे कैरी करने दो। कैरी करने का अर्थ, कैरी का अर्थ होता है ले जाना। Don't you worry he said, बड़े भैया ने कहा कि तुम चिंता मत करो। It is heavy, यह भारी है, एंड you are tired, और तुम थके हुए हो। बड़े भैया ने बाबुली को ऐसा कहा कि तुम थके हुए हो और ब्रीफकेस जो है वह भारी है। Let us quicken our steps, हमें, हमें, हमें हमारे कदम जल्दी जल्दी बढ़ाना चाहिए। You must be feeling hungry, क्योंकि तुम्हें भूख लगी होगी। It is time for evening meal, यह रात्रि के भोजन का समय है, मतलब अब शाम हो गई है। I followed him in silence, मैं चुपचाप उनके पीछे पीछे चलता गया। कौन चलता गया? बाबुली चलता गया। कहाँ जा रहे हैं वो? बस स्टॉप पे बाबुली उतरा था, उसको उसके बड़े भैया रिसीव करना है। फिर वह पैदल अपने गांव जा रहे हैं। बस स्टॉप से गांव के बीच में थोड़ी दूरी है। We reached home, हम घर पर पहुँचे। It was already dark, अंधेरा हो चुका था। The time for the lightning of wicks before the sacred tulsi plant. यहाँ पर एक वर्ड आया है विक्स। विक्स का अर्थ होता है बाती। क्या अर्थ होता है? बाती। जैसे दिया और बाती होता है, तो ये बाती, विक मतलब। तो वो कह रहे हैं कि अंधेरा हो चुका है और अब समय है कि पवित्र तुलसी का जो पौधा है उसके सामने दिया जलाने का, बाती जलाने का समय हो गया है। शाम के समय आपने देखा होगा कि तुलसी का जो पौधा रहता है वहाँ पर दिया जलाया जाता है। Unlike those days, none of my nephews rushed towards me howling. पहले के दिनों की तरह अब मुझे, मेरे पास कोई मेरे भैया के लड़के लड़की नहीं आए। देखिए नेफ्यूज, नेफ्यू, नेफ्यू का अर्थ होता है बड़े भैया का लड़का, ठीक है, और नीज, नीज का अर्थ होता है बड़े भैया की लड़की। तो पहले की तरह जब मैं घर आया करता था तो वह अंकल अंकल चाचा चाचा कहकर मेरे पास खुशी खुशी आया करते थे, लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ। Here's uncle, my sister in law did not run from the kitchen to receive me, और मेरी भाभी भी रसोई घर से बाहर नहीं आई मुझे रिसीव करने।
It was all quiet and calm पहले जैसा माहौल नहीं है, अब घर में सब चुपचाप हैं। Only my brother came and stood near me सिर्फ मेरे माफ़ कीजिएगा only my mother came and stood near me सिर्फ मेरी माताजी मेरे पास आई और खड़ी रही। The second brother and his wife were nowhere to be seen मेरा दूसरा भाई और भाभी कहीं पर नज़र नहीं आ रहे थे। वो कितने भाई थे? तीन भाई थे ना, बाबूली, उसके बड़े भैया और उससे बड़े भैया मीन्स मंझले भैया जिसको हम कह सकते हैं। ये तीन भाई थे ना। इन द एंटायर हाउस पूरे घर में there was an air of unusualness एक अजीब प्रकार की हवा हमारे घर में चल रही थी। Rather the stillness of the graveyard जैसे कि जो कब्र या कह सकते हैं हम कब्रिस्तान में जिस प्रकार का माहौल रहता है, उस प्रकार का था। ग्रेव ग्रेव मतलब कब्र हो सकता है उसी टाइप का माहौल कह सकते हैं। As if the house was preparing for its ultimate collapse और ऐसा लग रहा था कि घर जो है वह पूरे कोलेप्स पूरे विनाश की ओर जाने वाला है। I tried to be normal with everyone मैं थका हुआ था और सबके साथ सामान्य होने में मुझे थोड़ा समय लग रहा था। But there was that abominable lull all around और चारों तरफ ऐसा लग रहा था जैसे कि घर में कोई बहुत ज़्यादा दुख आ गया हो, इस प्रकार का माहौल लग रहा था। My second brother and his wife in spite of their presence at home showed no emotion मेरे बड़े, मेरे मझले भैया और भाभी का घर पर नहीं होना यह इस बात को प्रतीत कर रहा था कि उनमें किसी प्रकार की कोई भावना या फीलिंग नहीं है, इमोशन नहीं है। They were all set for the partition and they cared for nothing else उनके दिमाग में सिर्फ बंटवारा ही था, उनको बंटवारा ही चाहिए था और वो किसी की परवाह नहीं करते थे। I could not sleep that night उस रात्रि को मैं सो नहीं पाया and the following morning passed quite uneventfully और अगली सुबह भी अनइवेंटफुली निकली। अनइवेंटफुली का अर्थ ये है कि जैसे हमारे घर में कोई मेहमान आता है तो मेहमान रात रहता है रात्रि को और फिर अगली सुबह जब मेहमान की खातिरदारी की जाती है, उनके स्वागत में कुछ नाश्ता पानी ब्रेकफास्ट वगैरह किया जाता है है ना? पोहे जलेबी हमारे ग्रामीण क्षेत्र में जनरली बनाए जाते हैं। तो इस प्रकार से कोई इवेंट उसके लिए नहीं हुआ। It was mid day अब दोपहर की बात है। Seven or eight people had gathered in our country country yard sorry courtyard to supervise the division सात आठ व्यक्ति वहाँ पर इकट्ठे हो गए और घर का जो बंटवारा होना था तो उसके लिए गांव के सात आठ व्यक्तियों को बुलाया गया और उनके निगरानी में जो है डिवीज़न मतलब बंटवारा होना था। We three brothers were present, हम तीनों भाई वहाँ पर थे। Mother was not to be seen anywhere in the vicinity, माताजी उस जगह पर दिखाई नहीं दे रही थी। We were waiting for final separation, हम सब आखिरी जो बंटवारा होना था उसके लिए तैयार थे, इंतज़ार कर रहे थे। As if ready to slice out flesh of the domestic body which our parents had nourished since the day of marriage. हमारे माता पिता की जब से शादी हुई थी, जब से उन्होंने जिस घर को संवारा, जिस घर को और हमें पाला पोसा, ऐसे पारिवारिक शरीर को हम स्लैश मतलब उसके मांस को हम काट रहे थे, मतलब घर का हम बंटवारा कर रहे थे, ऐसा उसे प्रतीत हो रहा है। And when he would run away three different direction clutching a piece each, और हम तीनों भाई उस माता पिता के द्वारा संजोए हुए घर को, उस शरीर को हम अलग अलग तीनों दिशाओं में उसके मांस के टुकड़ों को खींच खींच कर ले जा रहे थे। ऐसा बाबुली को यहाँ पर प्रतीत होता है। तो आज के इस वीडियो में हम बस इतना ही पढ़ेंगे। आगे क्या होता है, बंटवारा होता है तो किसके हिस्से में क्या आता है, है ना, किस प्रकार का ड्रामा वहाँ पर होता है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक आप अपने घर पर रहें, सुरक्षित रहें और अपने और अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें। साथ ही हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और पिछले वीडियोस को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। तो प्लेलिस्ट में आपको textbook, वर्कबुक और ग्रामेटिक पोर्शन के वीडियोस मिलेंगे, तो वहाँ पर आप उनको देखिएगा और अपने फ्रेंड्स, अपने क्लासमेट्स के पास शेयर करना ना भूलें। Thank you very much for watching. Thank you once again.